अगर नहीं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको इसे जरूर देखना चाहिए अगर ऐसे कोईशन के आंसर आपको चाहिए तो तो फ्रेंड्स आईए हम लोग शुरुवात करते हैं अपने वीडियो की देखते हैं कि कम्यूनिकेशन को किस तरीके से बढ़ावा दिया गया है विद्ध रहल पॉफ सैटेलाइट्स इन इंडिया चलिए कॉपी पेन अपने पास जरूर पूर रखिए फ्रेंड्स बहुत सारे फैक्ट्स आप लोगों को आज इंपॉर्टेंट मिलने वाले हैं जो कि आपको नोट रखने होंगे आपके लिए एक्जाम के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है तो इंसेट का फुल फॉर्म क्या है इंडिया नेशनल सेटे हो पा रही है तो平ति विग्रम फाले के लिए अज का साथी नई जन्यक्रीश के सेटेलाइट के उपर करणने हैं सेटेलैट के इसलिए कर्फिध है इसको पढ़ना हम लोगों के लिए कुख चिरूरी आप मैं क्युक्ने माम मिज्सेशन पर व्हां इंट्रणे इंट है और एक PSL भी होता है तो इंसेट सैटेलाइट जिनके थ्रू कम्यूनिकेशन होती है ऐसे सैटेलाइट क्या कहलाती है इंसेट सैटेलाइट कहलाती है और यह किस तरीके की सैटेलाइट होती है यह होती है बना रही है, make कर रही है उनको और फिर orbit में भेज रही है, तो वो कौन है, इस रो है, इसका full form क्या है, Indian Space Research Organization, ठीक है, तो satellite के थ्रू जो communication होता है, वो satellites, basically कौन develop करता है, Indian Space Research Organization ही develop करती है, और वो ही इनको launch करती है, space में, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत important information है आपके होगी, that is the Arya Bhatt, यहां पर लिखा है, Arya Bhatt, 19 April 1975 को सबसे पहली एक satellite, जो है, launch की गई थी, पर अगर communication, first communication satellite, जिसके थ्रू बात हो पाई है, जो हमारी जो TV के signals हैं, वो transfer होते हैं एक जगे से, दूसरी जगे, वो कैसे possible हुआ, किस satellite के थ्रू पॉसिबल हुआ है, तो सबसे पह हैं, 1982 को की गई थी, ठीक है, तो यह बहुत important information आप इसे note करके रखें, साथ ही इसके साथ, एक और fact में आपको बताती हूँ, देखें, मैंने या second में लिखा हुआ है, तो second मैंने क्यों लिखा हुआ है, second कब launch की है, यहां पर inset 1B, जो कि अगस्त 30 को 1983 को गई थी, सिर्फ ए है, second satellite भेजी गई, तो officially पहली satellite तो कौन सी है, inset 1A है, जो की इतनी तारीक को भेजी गई थी, पर वो सिर्फ 6 महीने काम कर पाई, उसके बाद जो है, inset 1B, अगस्त 30 तो 1983 में यह launch की गई, second satellite, आचा सबसे latest communication satellite कोन सी है, और कब launch की गई, बहुत important है, that is the G-Sat 31 on February 06, 2019, 2019, 2019 में अभी में फरवरी 6 को, 6 फरवरी को G-Sat 31, यह आपको याद रखना है, यह दो बहुत ही जादा important fact है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, the first satellite built by an Indian university, जो किसी university ने, बच्चों, university के बच्चों ने मिलके महनत करी, under the guidance of ISRO, ठीक है, तो वो पहली satellite कोन सी है, तो friends, वो ह इनुसेट, उसका, किसी university ने बनाई थी, अन्ना university satellite, इसका full form क्या है, अन्ना university ने बनाई थी, इसलिए इसका नाम क्या, अन्ना university satellite, hope आप लोगों को पसंद आ रहे होंगे, questions friends, जो facts है, आप प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को, मुझे लिख के बताईएगा, क तो यह आपको clear है, first satellite built by Indian university, तो Indian university के कुछ students ने इसरो के साथ मिलकर के, एक सबसे पहली satellite बनाई, communication के लिए, that is the NUSET, अन्ना university satellite, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, the latest student satellite launched by India, तो latest satellite जो इंडिया ने लाँच किये, students की help से बनाई है, वो है क्या, कलाम सेट V2, January 24, 2019 को, ठीक है, तो अब सबसे पहली बात यह है, NUSET है न, सबसे पहली satellite है, जो university ने बनाई है, और latest कौन सी है, जो January 24, 2019 में कलाम सेट है, वो, ठीक है, होप आप लोग के पास copy pen होगा, आप इसे नोट करते जा रहे होगे, ठीक है, What is the name of educational channel of Indra Gandhi National Open University, तो इगनु की एक, अपनी एक educational channel है, उसका नाम क्या है, ज्यान दर्शन, बहुत ही इंपोर्टेंट जो है, यह एक question बनता है, पिछले exam में, आप ही चुका है, अभी हम इसलिए पढ़ रहे हैं, ताकि अगर option आते हैं, तो आप options, अगर हमें पता होते हैं यह option यह इसका answer है, तो हमें जो है, सही option चूस करने में help मिलती है, इसलिए यहाँ पर इस question को include किया गया है, अब यह जो ज्यान दर्शन है, ज्यान दर्शन जो की educational channel है, इसकी इगनु यूनिवर्सिटी की, तो यह कौन से satellite का use करके broadcast की जा रही है, बहुत important question बन सकता है, channels, TV पर, ठीक है, कौन सी channel कौन सी है, ज्यान दर्शन, पर किस satellite के थुरू यह broadcast हो पा रही है, G710 की help से, ठीक है, इसी तरीके से ज्यान वानी जो है, रेडियो channel है, इसकी इगनु, इगनु इसको facilitate करता है, ठीक है, इगनु का एक center है, जो यह सारे media resources को देखता है, उसके बा बारे में निकाला हुआ है, जहाँ पर आपको students ने बनाई है, और कुछ specific काम है उनके है, तो student satellite, student satellite, stud set, यह इसका short form उनने बनाए है, कब launch किये, July 12, 2010 को यह satellite है, किन लोगों ने develop किये, 7 engineering college from करनाटका है, आंदर प्रदेश के बच्चों ने इसको develop किया था, to take the image of earth earth की image ले ने के लिए, ठीक है, तो eduset यह आप ध्यान रखे, क्योंकि कई बार ऐसे question आ जाता है, कि suppose इस तरीकी का question आ गया, कि इगनू जो है, अपनी channel ग्यान दर्शन का broadcast किस satellite के help से करता है, और option में आपको यह satellite दे दी, stud set दे दिया, जगनू दे दिया, और eduset दे दिया, और आप तो आप फिर कौन सा चूज करेंगे, अगर आपको अलग-अलग satellite के बारे में पता होगा कि उनके specific function क्या है, तो आप आसानी से आपके MCQs को जो है, या options को जो है, चूज कर सकते हैं, ठीक है, नेक्स्ट है, जुगनू बहुत important है, यह एक nano satellite था, जो कहां के students ने developed किया है, Indian Institute of Technology, कांदपूर के बच्चों ने इसको develop किया है, under the guidance of ISRO, तो जितने भी satellite जो है, फ्रेंट्स जो बनाए जाते हैं, वो under the guidance of ISRO ही बनाए जाते हैं, बहुत important satellites है, आप फ्लीज इने note ज़रूर कीजिगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देखेंगे, सत्यबामा सेट, ठीक का नाम आपको बिल्कुल रट के रखना है, तो satellite from सत्यबामा, युनिवर्सिटी चिन्नाई, to collect data on greenhouse gases, तो ये environment से related भी हो जाएगा है, एक तो आपके यहां communication से relate कर गया, ये environment से भी relate कर गया, और higher education से भी relate कर, कौन सी ऐसे युनिवर्सिटी है, जिसने ऐसी satellite develop की है, जो कि ग् में इन्होंने इन इन gases के बारे में ये data collect करती है, तो ये आपको याद रखना है, नाम क्या, that is the Satyabama set, June 22, 2016 को ये launch की गई है, कहां से Satyabama University, चिन्नाई के students ने इन से बनाया है, launching तो अलग जग ऐसे होती है, वो एक अलग चीज़ है, वो हमारे exam से related नहीं है, ठीक है, और क पसंद आया होंगे, प्लीज पसंद आया है, तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने कमेंट, अपने सजेशन्स, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बेस्ट उफ लुक एंड, गुडबाई